हेलो फ्रेंड्स, क्रिकेट भारत का सबसे लोकप्रिय गेम है। जितने लोग खेलते हैं उससे ज़्यादा लोग देखते हैं। लगभग सारा देश क्रिकेट देखता है, क्रिकेट को प्यार करता है, एक जुनून की तरह क्रिकेट इस देश की रगों में दौड़ता है। लेकिन कुछ मज़ेदार रूल्स हैं, कुछ बहुत शानदार सवाल हैं, कुछ अच्छे क्वेश्चंस हैं जो क्रिकेट से रिलेटेड है, जिनके बारे में हमें नहीं मालूम, बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम, और बस वो एक रूटीन की तरह, एक परंपरा की तरह चलते चले जाते हैं। एक ऐसा ही सवाल है, वन डे क्रिकेट में, इंटरनेशनल वन डे क्रिकेट में एक बॉलर को, एक गेंदबाज को केवल दस ओवर ही क्यों दिए जाते हैं? बड़ा मज़ेदार सवाल है। एक बैट्समैन को खेलने के लिए पूरे 50 ओवर होते हैं जब तक वो आउट नहीं हो जाता, वो 50 ओवर तक लगातार खेल सकता है। लेकिन एक बॉलर कितनी भी अच्छी बॉलिंग कर रहा हो, उसको दस ओवर ही मिलते हैं, वो 50 ओवर तक लगातार नहीं बॉलिंग कर सकता है, उसको ये लिमिट नहीं है। इस सवाल का जवाब तलाशने के लिए आपको क्रिकेट की हिस्ट्री की तरफ जाना पड़ेगा, क्रिकेट का इतिहास। आपको याद होगा क्रिकेट की शुरुआत टेस्ट क्रिकेट से हुई थी, वन डे क्रिकेट उसके बाद आया। वन डे क्रिकेट की जब शुरुआत हुई तो सबसे पहले ये अर्ली मॉर्निंग से शुरू होता था, सनराइज के साथ शुरू होता था, सनसेट के साथ चलता था। उन दिनों वन डे क्रिकेट 60 ओवर का होता था। वन डे क्रिकेट की पॉलिसीज जब तय की गई तो सबसे पहले ये तय किया गया कि बॉलर की लिमिट 20% होगी, मतलब टोटल ओवर का 20% होगी। एक दिन में 60 ओवर खेले जा सकते थे, तय किया गया कि 60 ओवर फेंके जा सकते हैं, तो एक बॉलर को 12 ओवर की लिमिट दी गई, वो 12 ओवर फेंक सकता था। फिर एक प्रयोग करके देखा कि ये बहुत लंबा चलता है, थक जाते हैं लोग, बोर हो जाते हैं, तो इसको घटा के 40 ओवर कर दिया गया। 40 ओवर्स का एक क्रिकेट मैच होता था वनडे इंटरनेशनल, और उसमें एक बॉलर को 8 ओवर की लिमिट दी जाती थी, दैट इज 20% जो रूल्स हैं। आजकल 50 ओवर का एक वन डे क्रिकेट होता है और उसमें 10 ओवर दिए जाते हैं। लेकिन सवाल वही है कि 10 ओवर ही क्यों दिए जाते हैं? यदि बॉलर अच्छी बॉल कर रहा है तो उसको 20 ओवर दे दो, 25 ओवर दे दो, 15 ओवर दे दो। ऐसा क्यों होता है? बैट्समैन को अनलिमिटेड खेलने का चांस मिलता है, बॉलर को अनलिमिटेड खेलने का चांस क्यों नहीं मिलता? जब इस सवाल का जवाब तलाशने के लिए हम गए तो बहुत सारी किताबें, बहुत सारी बुक्स, बहुत सारे रूल्स और बहुत सारी जानकारियाँ इकट्ठी करनी पड़ी, और उन सबको तलाशने के बाद बड़ी मज़ेदार और बहुत छोटा सा आंसर निकल के बाहर आया। आंसर ये था कि क्रिकेट जो है बेसिकली बॉलिंग का गेम है।
यहाँ बॉलर जो होता है, गेंदबाज जो होता है, वो सबसे प्रमुख होता है। बॉलर हमला करता है, बैट्समैन अपने विकेट को उसके हमले से बचाता है। इस दौरान वो रन भी ले लेता है, लेकिन रन सबसे महत्वपूर्ण नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट है अपने विकेट को बचाना। तो ये क्लियर हो गया कि क्रिकेट जो है वो बॉलर को प्रायोरिटी पर रख के खेले जाने वाला गेम है। बॉलर हमला करता है और बैट्समैन जो है वो अपने विकेट को उस हमले से बचाता है, है ना। अब फिर भी सवाल वही है कि लिमिट बॉलर के पास क्यों है, बैट्समैन के पास क्यों नहीं है? इस सवाल का जवाब, जब बैट्समैन खेलता है, बॉलर ने जब भी बॉलिंग करता है, यदि बैट्समैन पहली बॉल पर आउट हो गया तो वो पूरे मैच के लिए आउट हो जाता है, उसको वापस जाना होता है। ये रूल बॉलर के लिए नहीं है। यदि बॉलर को पहली बॉल पर सिक्स पड़ गया तो वो आउट नहीं होता, उसको पूरा ओवर फेंकने का मौका मिलता है। दूसरा ओवर, पांचवा ओवर, सातवां ओवर और दसवां ओवर फेंकने का भी मौका मिलता है, उसको वापस पवेलियन नहीं भेजा जाता। ऐसा कोई रूल नहीं है कि लगातार उसकी तीन बॉलों पर यदि तीन बाउंड्री पड़ गई, तीन चौके पड़ गए तो उसको आउट कर दिया जाएगा और वो फिर कभी बॉल नहीं फेंक पाएगा इस मैच में। यानी कि आउट सिर्फ बैट्समैन होता है, क्योंकि वो हाई रिस्क पे होता है इसलिए उसे हाई लिमिट भी मिलती है और पूरे पचास ओवर खेलने का मौका होता है। बॉलर हाई रिस्क पर नहीं होता, उसको हमला करने के लिए पर्याप्त मौका दिया जाता है, इसलिए हमलावरों की संख्या तय की जाती है। कैप्टन तय कर सकता है पूरे ग्यारह खिलाड़ियों से बॉलिंग करवाना है या पांच खिलाड़ियों से, छह खिलाड़ियों से बॉलिंग कराना है। वो फिक्स कर सकता है कि उसको अपना हमला कैसे प्लान करना है। कैप्टन यानी सेनापति अपना हमला अपने हिसाब से प्लान कर सकता है। यही कारण है कि एक ओवर के बाद बॉलर चेंज होता है और दूसरे बॉलर को चांस दिया जाता है ताकि अलग-अलग तरीके से हमले किए जाएं। ऐसा नहीं होता कि एक साथ एक बॉलर लगातार दस ओवर फेंक सके। तो ये बड़ा मज़ेदार आंसर था, बहुत सारी खोजबीन के बाद निकल के आया। आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। हमारा ये चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, यदि नहीं कर लिया है तो फटाफट कर लीजिए और वो बेल आइकॉन जरूर दबा दीजिए, क्योंकि बेल आइकॉन दबाने से ही आपको हमारे सारे अपडेट फटाफट मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, नमस्ते, शुक्रिया।